हेलो फ्रेंड्स आज मैं बिल्कुल नई डिजाइन की एक बेबी कैप बनाने जा रही हूं यह देखिए हमने 181 फंदे डाल कर रखे हुए हैं यह पूरे आगे तक नहीं जाएंगे पूरे फंदे की नहीं टोपी बनेगी क्योंकि यह बीच में हमें हमें घटाने हैं इसलिए शुरू में हमें इतने फंदे डालने पड़ेंगे यह कम से कम 6 महिने के बच्चे के हिसाब से हम टोपी बना रहे हैं यह शुरू में हमने आठ फंदे उल्टे बुन लेने हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ अब इसके बाद हमने धागा पीछे करके और इन दो फंदों को इस तरह से लेकर हमने पलटके हमने इस सलाई पर लेना है और फिर तीन का एक करना है अब पहली सलाई है थोड़ा सा परिसान कर सकती है इस तरह से हमने तीन का एक करना है फिर आगे धागा करके हमने पंदर फंदे उल्टे बनाने हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरह, चौदह और एक पंदर है इसके बाद फिर हमने धागा पीछे करके और उसी तरह से हमने तीन का एक करना है दो धागे इस तरह से लेकर और इस तरह से पलटके हमने और तीन का एक करना है इस तरह से यह देखे सीधा फंदा हमारा एक फली की तरह बनता जाएगा फिर आगे धागा करके फिर पंदर फंदे हमने उल्टे बुन लेने है इसी तरह हमने पूरी सलाई करने है दो, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरह, चोदे और एक पंदरे फिर धागा पीछे करके हमने इसी तरह से इन दो फंदों को इस तरह से इस सलाई पर लेके और घुमाकर हमने इस सलाई पर लेना है यह देखे पहली सलाई हमारी कम्प्लीट हो गई अब मैं दूसरी सलाई में बताती हूं कैसे करना है यह हमने जो पहले आठ फंदे लिये थे इनको हमने उल्टा उल्टा बुनना है यह हमने साथ फंदे उल्टे बुनने हैं अब यह हमने जिससे हमने तीन का यह किया था यह जो है यह वाला सीधा फंदा इसको हमने इस तरह से लेना है इस तरह से लेना है एक फंदा यह और सीधा वाला इसको हमने पलट के और इस सलाई पर चड़ा कर हमने तीन का एक करना है वह भी उल्टा बुनके इस तरह से यह देखे यह हमारी फली सी बंती जाएगे अब हमने तेरे फंदे उल्टे बनाने हैं पहले हमारे 15 थे तो अब दो हमारे घट गई हैं यहां पर एक इधर और एक इधर तो अब बीच में हमारे यह तेरे फंदे बचेंगे कि देखें यह तेरे फंदे हमने उल्टे बना लिए हैं फिर हमने वैसे ही करना है यह हमारा सीधा वाला फंदा है फली वाला इसको हमने इस तरह से लेना है और एक फंदा हमने इधर से लेना है दोनों को हमने इस तरह से पलटके और इस सलाई पर चढ़ा कर हमने एक फंदाई इधर से लेना है और तीन का एक कर देना है यह देखें इस तरह हमारी फली यह सीधी फंदे की बनती जाएगी अब हमने फिर तेरह फंदे हमने उल्टे बनाने हैं कर देखें फिर हमारा यह तीन वला फंदा आगे जिसके हमने तीन के एक करेते ही रहा सीधा फंदा इसको हमने इस तरह से लेकर और पलट के एक फंदा इधर से लिया और तीन का एक कर देंगे यह देखें इस तरह से फिर हमने तेरह फंदे उल्टे बनाने है इसी तरह हमने पूरी सलाई कम्प्लीट करने है यह हमारी दूसरी सलाई कम्प्लीट हो गई है अब मैं तीसरी सलाई बताते हूं पहली सलाई की तरह ही बनाने है इसमें देखें अब हमने शुरू में पहले हमने आठ लिएते फिर उसके बाद साथ अब हमने छे फंदे उल्टे बनाने आए तेन चार पांच छे फिर धागा पीछे करके यह जो फली वेला फंदा है इसको हमने इस तरह से लेना है और इस सलाई पर हमने यह हमने तीन का एक कर दिया अब हमारे इधर 11 फंदे बचते हैं हमने उन्टे फंदे अब 11 बनाने है ते आगा आगे करके 11 फंदे बुल लेने है चार पांच छे साथ आठ नो दस और 11 फिर हमने धागा पीछे करके इसी तरह हमने तीन का एक करना है ते जाएं तो जाएं हमने तो फिर हमने 11 फंदे उन्टे बुल लेने हैं एक तो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारें यह देखिए आप थोड़ा थोड़ा आपको डिजाइन समझ में आ रहा होगा जिस तरह यह ग्राउन में इसी तरह हमारा डिजाइन होता है अभी पूरा बनके आपको अच्छा लगेगा अ में यह एक करना है कि हमने टोटल चारश जाने हुग अभी हमारा यह तीसरी सलाऑ एं चौ थी सराओ कि उल्टी तरफ से कंहने इस तरह कहीं वड़ाने नहीं सिर्फ मनें गटाने हैं कि ये क्राउं जैसा डिजाइन हमने बनाना है फिर हमने 11 फंदे उल्टे बनाने है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस और एक 11 फिर धागा पीछे करके फिर ये तीन का एक करना है इसी तरह हमने पूरी सलाई बना लेनी है ये देखे है हमारी चाथी सलाई अब शुरू होती है इसमें हमने 5 फंदे बनाने है उल्टे एक दो तीन चार पांच और फिर उसी तरह से हमने जैसे पहले बताया था ये सीधा फली वाला फंदा है इसको हमने इस तरह से लेना है एक फंदा इदा से लेना और एक फली वाला लेना है इस तरह से इसको लेकर हमने इस सलाई पर पलट के लेना है और एक फंदा फिर हमने इदर से लेना है यानि कि तीन का एक करना है यह हमारी चौथी से लाई है इसके बाद हमें मलब घटाने हैं लेकिन साथ साथ हमने बढ़ाने भी हैं तो टोटल यह हमारे सो फंदे रह जाएंगे छे महिने से एक साल तक के बच्चे के लिए सो फंदे काफी हैं यह देखे यह हमारा फली बाला फंदा है इसको हमने इस तरह से लेना है और पलट के इस सलाई पर पिरोके और तीसरा फंदा लेके तीन का एक करना है अब हमारे यह 9 फंदे बीज में रहते हैं उल्टे बनाने के लिए 9 फंदे रहते हैं 15 फंदे थे हमारे आप यह 9 फंदे रह गया यह देखे इसी तरह हमने पूरी सलाई बनानी है यह देखे अब हमारी 15 लाई शुरू होती है अब पहले हमने एक फंदा सीधा बना है और फिर धागा आगे करके हमने तीन फंदे सीधे बनने हैं यह हमारी एक जाली पड़ गई इस तरह से अब फिर हमने उसी तरह से तीन फंदे घटाने है तीन का एक करना है इस तरह से अब हमने तीन फंदे सीधे बनने है दो तीन फिर आगे धागा करके हमने एक फंदा बनाना है फिर आगे धागा करके तीन फंदे सीधे बनाने है अब यह देखे यहां पर हमने तीन का एक किया दो फंदे हमारे घट गए तो एक हमने यहां पर बढ़ा दिया और एक इधर आ गया और एक फंदा इधर जो बढ़ाया है वो इधर से घटेगा उसका हो जाएगा तो इस तरह हमारे अब बराबर फंदे रहेंगे जितने घटाने है उतने ही बढ़ाने है यहां पर हमने फिर तीन का एक करना है फिर तीन सीधे बनाने है फिर आगे धागा करके हमने एक जाली डालनी है फिर आगे धागा करके तीन सीधे बनाने है एक, दो, तीन फिर भही तीन का एक फिर तीन सीधे फिर आगे धागा करके एक सीधा फिर आगे धागा करके तीन सीधे यह हमारे घटे भी जा रहे है और भड़ते भी जा रहे है बस घटाने हमने चार सलाई में ही थे जो हमारे 180, 1 फंदे थे अब हमारे 101 फंदा रह गया है यह देखे आपको डिजाइन भी पता लग रहा होगा यह ग्राउन सा बनता जा रहा है यह देखे आपको यह टोपी दिखाती हूँ मैंने बना रखी है इस तरह से इस तरह से बनके यह कंप्लीट होगी बहुत ही सुंदर लगेगी बच्चों के उपर अब मैं इसको बताती हूँ आपको पूरा करके भई तीन का एक फिर तीन सीधे फिर आगे धागा करके एक जाली डालके एक सीधा फंदा बनाना है फिर एक जाली डालके हमने तीन फंदे सीधे बुनने हैं कि यह हमारे दो घटते जा रहे हैं तो दो अफंदे हमारे बढ़ते जा रहे हैं कि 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 देखिया हमारी चलाई कंप्लीट हो गई है अब एक जाली जाली डालके है हमारी लास्ट में फड़ेगी यह यहां पर घटा दिये अब तीन फंदे के बाद हमने एक जाली यहां पर डालनी है यह हमने लास्ट का फंदा बुन लिया उल्टी सलाई हमारी पूरी उल्टी बुनी जाएगी इसमें हमने ना घटाने है और ना बढ़ाने है के पहले हमने एक फंदा लेके जाली डाली थी अब हमने दो फंदे सीधे बनाके फिर जाली डालनी है और पहले टीन बनाय थे सीधे अब हमने दो बनाने है क्योंकि एक यहाँ पर घड़ जाएगा और दो सीधे बनाने है इस तरह से फिर हमने यहाँ पर तीन का एक करना है दो फंदे सीधे और फिर आगे धागा करके जाली डालनी है यह हमारे अब तीन फंदे हो गए सीधे बीच वाले यह जाली जहां पड़िए दो जालियां हो गई है एक दो फिर वही तीन का एक इसी तरह हमने पूरी सिलाई करनी है अभण देखे हैं हमारी दो जाली पड़ चुकी हैं आपने तीसरी डाल रही हो अब अब ने यहां पर तीन फंदे सीधे लेने हैं पहले एक लिया ता फिर दो अब हम तीन फंदे सीधे बुल लेंगे फिर आगे धागा करके एक फंदर सीधा और फिर तीन का एक इस तरह से देखिए यह हमारी तीन जाली हो चुकी है अब यह लास्ट का एक फंदा हमारा और रह गया है कटाने को टोटल चार जालियां पढ़ जाएंगे यह सितरह मने पूरी से लए बुले निया है यह देखिए अब हमारी यह बुनाई की लास्ट लाइन है यानि कि चौथी जाली तक ही हमने बनाना है अब हमारी यह चौथी जाली पढ़ने वाली है तीन जालियां हो गई है एक दो तीन अब हमने चार फंदे सीधे लेने है एक दो तीन चार उसके बाद आगे धागा करना है और फिर वही तीन का एक करना है इस तरह से अब आगे धागा करना है और फिर हमने सीधे बना लेना है सारे पंदे इस तरह से फिर आगे धागा करके फिर वही तीन का एक यह देखे एक हमारा इधर बढ़ जाता है एक इधर बढ़ जाता है हमारे फंदे पूरे के पूरे रहते हैं यह देखे चार जाली हो गई है एक दो तीन और एक चार इसी तरह हमें पूरी सलाई कंपलीट करके दिखाते हैं आपको यह देखे बुनाई पूरी हो गई है अब यह सीधी तरफ है तो हम अब इधर उल्टा उल्टा बनाएंगे इस तरह से हमने दो धरियां उल्टी-उल्टी की डाल ली है यानि कि चार सलाई यां बुन नहीं है इस तरह से उल्टा-उल्टा बनाना है यह देखे सीज तरफ चार सलाईयां बना के मैं आपको दिखाती हूं आगे क्या करना है इस तरह से आप इतना भी बना कर बच्चों को पिना सकते हैं यहां पर इस टॉन लगाई है यह देखे मैं दिखा देती हूं आपको इस तरह से मैंने यह कैप बना के रखे हुई है इस तरह से आप बच्चे को पिना सकते हैं बना के इतना इतना ही पोर्शन आप बना के बच्चे के लिए तयार कर सकते हैं आप चाहें तो आप पूरी टोबी बना सकते हैं मैं आपको इसमें दिहाँ कि यह लंबाई बताती हूं कैसे करनी है इस तरह से पूरी सिलाई कर लूँ उंटी फिर मैं बताती हूं कि आगे आपको क्या करना है अब देखिए क्या करना है यह हमारा सीधा हिस्सा है सीधी तरफ आएगा हमारा यह तो इसलिए हमने इधर उल्टा बुनना है और इधर से हमने सीधा बनाना है इधर से उल्टा बुनना है और इधर से सीधा बनाना है क्योंकि यह देखिए इस तरह से इस तरह से है इसमें तरह से फोल्ड करेंगे तो हमारा ये सीधा हो जाएगा इस तरह से हमने उल्टा भुणना है इसे सीध्वissements और उल्टी तरफ से सीधा बुनना है और आपको आप बना के दिखाती हूं आपको किस तरह से कि देखिए मारी कैप की लंबाई पूरी हो चुकी है मैं आपको घटाना बताती हूं कि इस तरह से आएगी कैप हमारी हमें आपको घटाना बताती हूं कि यह पहले हम नौ फंदे बना लेंगे सीधर सीधर दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ फिर हम इस तरह से दो का एक कर देंगे ऐसे फिर नौ फंदे बना लेंगे दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ फिर दो का एक कर देंगे फिर नौ फंदे बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ इसी तरह हमने पूरी सलाई बना के कंप्लीट करनी है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ फिर दो का एक दे पांच पांच छे साथ आठ नौ फिर दो का एक अब मैं उल्टी सलाई बुनते हूं उल्टी में घटाना बिल्कुल नहीं है बस उल्टी उल्टे ही बनाना है फिस सीधी सलाई में बताती हूं आपको दुबारा से सारे फंदे उल्टे बुने हुए हैं अब सीधी से तरब से वैसे ही करना है पहले हमने नौ फंदे बुनेते अब हमने आठ फंदे बुने हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ अब यह हमारा आ गया है जिससे हमने दो का एक किया था तो इसी फंदे से हमने यह वाला फंदा घटाना है इस तरह से दो का एक करना है फिर हमने आठ फंदे बुन लेने हैं कि देखें यह वाला हमारा फंदा जिससे हमने दो का एक किया था इससे हमने यह वाला फंदा घटाना है इसी तरह हमारे फंदे घटते चले जाएंगे कि अगली सलाई में साथ फंदे बुनने होंगे कि इसी तरह हमने सारे फंदे घटा लेने हैं कि देखें यह हमारे सारे फंदे घट गई है और यह देखें कितने अच्छी कल्यासी बन गई है इस तरह से घटाने से यह देखें आपको नजर आ रही होंगे अब मैं इनको बंद करके दिखाती हूं कि यह हमारे इतने फंदे रह गए हैं दो चार्ट छे आठ दस अब मैं इनको इस तरह से स्वी में निकाल दूंगी अ इस तरह से एक बार निकाल दूँ जिस्टे की मजबूती से सिल जाएगा इस तरह से डिजाइन सा बन जाएगा हम इनको सिल देती है फिर मैं आपको दिखाते ही कर दो कर दो कर दो कर दो इस तरह से पहला धागा लेकर बहुत ज्यादा मोटा मोटा नहीं चिल लाएं यह देखिए कितनी सुन्दर बन के तयार हुई है यह मैंने इसमें चुटे-चुटे बोती लगा रखे हैं आप कुछ भी लगा सकते हैं जो आपके पास हो बहुत ही सुन्दर लगेगी पहन के भी अगर आपको हमारी कैप पसंद आए तो प्लीज शेयर करें लाइक करें और कमेंट्स करके जरूर बताएं कैसी लगी और अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो एक बास सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू झाल